हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। हम आज बात करने वाले हैं GMM Pfaudler से रिलेटेड। ओके, GMM Pfaudler में मैंने कुछ दिन पहले वीडियो बनाई थी और आपको बताया था ये शेयर बहुत ऊपर यहाँ पर जाएगा और हमारे जो टारगेट है तेईस सौ के वो अचीव होंगे और तेईस सौ ही नहीं शायद तीन हज़ार पे भी जाएगा। ओके, उसके पीछे का रीज़न था क्योंकि ये स्टॉक्स स्टेज टू एडवांस में था और ये चीज़ें डेफिनेटली होती हुई नजर आती। ओके, बट यहाँ पर मैंने अभी इस पर्टिकुलर शेयर में अपनी बात को अलग रख के, ओके, अपने नज़रिए को अलग रख के मैंने स्टडी जो करी है उसके बेसिस पे मैंने यहाँ पर एग्जिट ले ली है। ओके, और वो भी मैंने यहाँ पर लॉस में लगभग बारह तेरह परसेंट के लॉस में यहाँ पर एग्जिट ले लिया है। क्यों एग्जिट ले लिया है और क्या आपको करना चाहिए उससे रिलेटेड मैं यहाँ पर बातें करूंगा। <clears throat> GMM Pfaudler, GMM Pfaudler की अगर हम बात करें तो यहाँ पर उन्होंने बाईस सौ अठहत्तर करोड़ रुपए का स्टेक ओके परसों के दिन यहाँ पर बेच दिया, बल्क डील में यहाँ पर बेच दिया। यहाँ पर देखेंगे सिक्सटी परसेंट ये शेयर गिरता हुआ नजर आया। ओके, अठारह परसेंट यहाँ शेयर गिरता हुआ नजर आया। तो इन्होंने एक बड़ी अमाउंट के शेयर यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर जाओगे Promoters में तो यहाँ पर लगभग लगभग अच्छे खासे शेयर इन्होंने यहाँ पर बेचे और शायद अट्ठाईस परसेंट के शेयर ही यहाँ पर इनके पास रह, रह चुके हैं अभी। तो Promoters का इस तरीके से निकल जाना और बार बार एक बार यहाँ पर बिलीव कर लिया और स्टिल यहाँ पर बार बार ऐसी कंपनीज पे बिलीव करना, याद रखिए एक घातक सिग्नल होता है किसी भी कंपनी के लिए। मैं यहाँ पर लॉस में एग्जिट जरूर किया है, बट इसके पीछे का रीजन ये है कि जहां पर कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा ना हो ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। एक बार धोखा इन्होंने यहाँ पर दिया था, उसके बाद याद रखिए कितना साल <clears throat> लगभग डेढ़ साल हो गए, दो साल हो चुके हैं, दो साल तक यहाँ पर कोई रिटर्न नहीं बने, दो साल तक लोगों ने यहाँ पर शेयर होल्ड करे। इवन मैंने भी यहाँ पर, मेरे पास भी शेयर था और मैंने भी यहाँ पर ये शेयर को यहाँ पर होल्ड करके रख रखा था। ओके, बट यहाँ पर अब प्रॉफिट होना शुरू हुआ था और यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आया कि इन्होंने यहाँ पर एक बदमाशी दोबारा कर दी। इन्होंने ये शेयर बल्क डील में यहाँ पर बेच दिए और ये this is not a good sign for any kind of company. Okay, जो इस तरीके के सदमे बार बार अपने इन्वेस्टर्स को देते रहते हैं कि शेयर ऊपर जाता है बेच देते हैं। ओके, और ऐसी कंपनी में कोई इन्वेस्ट नहीं करता। तो इस चीज को हमें याद रखना है। सबसे पहली बात कि ऐसी बेकार कंपनियों में इन्वेस्ट नहीं करना, और इसका फायदा ऑब्वियसली बात है दूसरी कंपनी को होता हुआ नजर आएगा। अब बेशक से ये कंपनी कितना भी अच्छा बिजनेस करे, ओके, मुझे नहीं लगता कि this company will recover from that particular point. Okay, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर ध्यान देना है। अगर GMM Pfaudler में हो एग्जिट कर दीजिए, चाहे कितना भी लॉस हो रहा हो, उससे यहाँ पर हम कवर अप कर लेंगे with other other stocks. But यहाँ पर एक बेहतरीन स्टॉक्स नहीं है जहाँ पर ये स्टॉक्स को बेहतरीन स्टॉक्स माना जाता था, बड़े बड़े इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्ट किया करते थे। Now this is the worst company in my eyes. Okay, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ऐसी कंपनी से स्टे अवे रहना है, दूर रहना है, कहना, दूर से ही राम राम कह देनी है कि भाई दूर से ही राम राम अच्छी रहती है। तो यहाँ पर GMM Pfaudler की बात करें, एक अच्छा बिजनेस मॉडल है। जितने भी ग्लास लाइन इक्विपमेंट ये कंपनी इंडिया में बनते हैं, यही कंपनी बनाती हुई नजर आती है। पीई रेशो भी यहाँ पर ठीक ठाक है। ओके, कंपनी अच्छा खासा रिटर्न भी यहाँ पर देती हुई नजर आई है, लॉन्ग टर्म में अच्छा खासे यहाँ पर रिटर्न भी बने हैं लोगों के। बट जिस तरीके यहाँ पर और यहाँ पर देखिए तो कंपनी की लगातार अच्छी खासी यहाँ पर सेल्स भी आती हुई नजर आ रही थी और यहाँ पर शेयर लग रहा था कि आने वाले एक साल लगभग ये अच्छा परफॉर्म करेगा और ये जो टारगेट मैंने तीन हजार के दिए थे वो अचीव होते हुए नजर आएंगे। बट यहाँ पर बट का आंसर फिर यही बट ही है कि यहाँ पर अगर हम देखें ये कंपनी ने जो स्टेक्स बेचा है बार बार अपने इन्वेस्टर्स को एक झटका देते हुए नजर आते हैं, तो वो एक अच्छी बात नहीं है। ऐसी कंपनी से लोग यहाँ पर दूर रहना पसंद करते हैं। सेल्स की बात करें लगातार अच्छी खासी सेल्स आई है। ओके, यहाँ पर देखिए देखा जाए कंपनी हाईएस्ट एवर यहाँ पर सेल्स बनाया है, रिजर्व्स भी है, सब चीज़ अच्छी है, सारे फंडामेंटल्स यहाँ पर अच्छे नजर आते हैं। यहाँ पर एफ I देखिए तो एफ I के पास भी होल्डिंग है, डी I के पास भी होल्डिंग है, पब्लिक के पास देखा जाए तो पब्लिक के पास भी होल्डिंग यहाँ पर नजर आती है। पब्लिक के पास होल्डिंग लगातार यहाँ पर कम होती हुई नजर आ रही है। ये एक सिग्नल है कि यहाँ पर शेयर को बड़े लोग यहाँ पर एक्वायर कर रहे हैं। बट यहाँ पर हम देखा जाए तो ये एक रेंज से टूटा भी था, जो इक्वल चैनल में आईआरसीटीसी में अभी एक वीडियो बनाई थी उसे आप देखेंगे तो उससे ब्रेकआउट हुआ था। बट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर शेयर है एक गैप डाउन के साथ ओपन हुआ है और जब भी इस तरीके का गैप डाउन इस पर किसी भी पर्टिकुलर शेयर में होता है तो उसे रिकवर करने में काफ़ी टाइम लगता है। बट मैनेजमेंट पे भी आपको ध्यान देना है कि मैनेजमेंट ने यहाँ पर एक दो साल पहले यहाँ पर इस तरीके का एक प्रॉब्लम यहाँ पर अपने इन्वेस्टर्स को देती हुई नजर आई थी, जहाँ पर एक ओ एफ एस बिना बताए एक हैवी डिस्काउंट में यहाँ पर लेके आए थे। दूसरी बात यहाँ पर इन्होंने दोबारा एक यहाँ पर देखा जाए इन्होंने खुद का स्टेक्स यहाँ पर बेच दिया। अब रीजन के ए बी सी डी कुछ भी रहा हो, बट ये क्या है, एक सिग्नल है, वो भी बल्क डील में विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन, यहाँ पर भी विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन था, यहाँ पर भी विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन था। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको क्या रहना है, अब स्टे अवे रहना है, दूर रहना है। ओके, और जब तक ये स्टे यहाँ से अब निकले नहीं, ओके, तब तक यहाँ पर बाइंग बनती नहीं है। और मोस्टली रेंज ये वाली है, जब इस पर्टिकुलर लाइन से यहाँ पर निकलेगा तब यहाँ पर बात करेंगे। बट स्टिल यहाँ पर अब बात करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर ये शेयर एक बेहतरीन शेयर हुआ करता था, बट अब ये शेयर बेहतरीन शेयर नहीं है। This is the worst share in stock market according to me. Okay, तो यहाँ पर मैंने पूरा अपना चंक बेच दिया है, थोड़ा बहुत ट्वेल्व परसेंट के लॉस में बेचा है, बट अच्छा हुआ मैंने यहाँ पर बेच दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर चीज़ें दोबारा यहाँ पर टेस्ट करती हुई नजर आएगी और शायद अब इन्वेस्टर्स यहाँ से अपने पैसे निकालते हुए नजर आए और चीज़ें गिरती हुई नजर आए। और चीज़ें हो सकता है कि थोड़ा बहुत यहाँ पर अपना लॉस यहाँ पर रिकवर करते हुए नजर आए लोग। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो ज़्यादातर हिस्सा एफ आईज और डी आईज ने यहाँ पर खरीद रखा है। तो F Is D Is loss में यहाँ पर चीज़ें नहीं निकालते, वो क्या करेंगे, वो शायद चीज़ों को थोड़ा सा भगाए, भगा के आपको अटकाए और अटका के यहाँ पर चीज़ों को दोबारा नीचे लेके आए। तो आपको दोनों तरीके से यहाँ पर तैयार रहना है। ओके, और ऐसी चीज़ें यहाँ पर सीखने के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि इस तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस पे मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन मैं आपको देता नहीं हूँ। प्लस मैं आपके लिए एक चीज़ जरूर मैंने कर रखी है कि आप जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं और जितने भी लोग नए मार्केट में आते हैं, क्योंकि डेली यहाँ पर स्टॉक्स मार्केट में बहुत सारे लोग आते हैं सीख के देख के कि वो इतना पैसा कमा रहा है, वो इस तरीके से कर रहा है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, विदाउट नॉलेज मत करिए। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven WhatsApp call message any time any anywhere आप यहाँ पर कर सकते हैं। टेक्निकल सिखाया जाएगा, बेसिक्स टू एडवांस रिसर्च सिखाई जाएगी, फंडामेंटल सिखाया जाएगा, ओके। और आपको यहाँ पर बताया जाएगा कि अगर मैंने यहाँ पर एग्जिट किया है लॉस में तो ये लॉस नहीं है, ओके। ये एक बेहतरीन चीज़ है जहाँ पर मैंने टाइम से यहाँ पर अपने आप को टेन परसेंट के लॉस में ही यहाँ पर एग्जिट कर दिया है। काफ़ी लोग यहाँ पर एग्जिट नहीं करेंगे, चीज़ें नीचे आ जाएगी, वो लॉस लॉस ही रहेगा। बट मैं इसे टेन लॉस को दूसरे स्टॉक्स में आपने देखा है हमारी एक्यूरेसी कि हम जो भी स्टॉक्स बताते हैं वो भागते हुए नजर आते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ से हम रिकवर कर लेंगे। तो this is not a big deal, but सही टाइम पे एग्जिट लेना वो एक बेहतरीन बात है, क्योंकि यहाँ से जब चीज़ें बिगड़ेगी तो यहाँ पर चीज़ें यहाँ तक आती हुई नजर आएगी, तो यहाँ पर आपका लगभग फिफ्टी सिक्सटी परसेंट लॉस दोबारा होता हुआ नजर आएगा। तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर सिखाई जाती है, ऐसी ऐसी चीज़ें सिखाई जाती है, कब शेयर लेना है कब शेयर बेचना है। यहाँ पर मैं बता रहा था स्टेज टू में थी, तो स्टेज टू में थी, बट यहाँ पर जस्ट because of management उस पर कुछ हम कर नहीं सकते, तो इस वजह से चीज़ें बेकार हुई। बाकी थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग, जो भी एक तारीख से पहले कोर्स को ज्वाइन करेगा, एक मंथ का WhatsApp group, जो हमारा WhatsApp group है उसमें आपको ऐड किया जाएगा, जहां पर डेली बेहतरीन शेयर से रिलेटेड बातें की जाती है और आपको यहां पर शेयर दिए जाते हैं, जहां पर आप इन्वेस्ट करके अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। वहां पर रिकमेंडेशन वहां पर भी नहीं दी जाती, तो यहाँ पर अच्छे शेयर चुन के आपको दिए जाते हैं, जहाँ पर अच्छे खासे रिटर्न एक ही बारी में बनते हुए नजर आते हैं, बार बार अलग अलग शेयर देखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं और कोई भी WhatsApp group में ऐड होना चाहता है तो थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ यहाँ पर ऐड हो सकता है, और for student and clients five hundred rupees per month यहाँ पर उसकी फीस रख रखी है। तो यहाँ पर ऐसे शेयरों में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं इन शेयरों से रिलेटेड, ओके। और यहाँ पर स्टॉक मार्केट को सीख सकते हैं, बिना सीखे स्टॉक मार्केट में एंट्री करिएगा मत, ओके। और GMM Pfaudler अच्छा स्टॉक्स हुआ करता था, बट अभी अच्छा स्टॉक्स है नहीं। अब इसका फायदा H L E glass coat उठाता हुआ नजर आएगा, okay. H L E glass coat ने लास्ट टाइम भी इसका फायदा उठाया था और अच्छा खासा यहाँ पर भागा था, बट अभी ये शेयर लेने लायक है बिल्कुल भी नहीं, यहाँ पर नहीं लेना, क्योंकि ये अब स्टेज वन में है जिसे कंसोलिडेशन कहते हैं। स्टेज टू में जैसे ही आएगा हम यहाँ पर आपको वीडियो बनाएंगे, फिर ऐसे रिटर्न दोबारा बनते हुए नजर आएंगे। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, और स्टे ट्यून रहने के लिए इस पर्टिकुलर WhatsApp group और यहाँ पर इन नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए। Thank you so much, God bless.